मैं विशाल जेन और आप लोगों का वेलकम करता हूँ लेट्स स्टार्ट आवर बंडरफुल ट्रेनिंग सेशन टुड़े आज हम स्टार्ट करते हैं अपने बैतरिन प्रोडक्ट के बारे में और जो आज सभी लोगों की रुकार्मेंट है बच्चे से लेके बुजर्ग लोगों तक सभी लोगों को चाहिए और वो है न्यूटिशन न्यूटिशन क्यों जरूरी है क्यों हम सभी लोगों को न्यूटिशन की आवश्यक्ता है आज हम इसके बारे में जानेंगे और जानेंगे कि कैसे हम nutrition ले सकते हैं तो पूरा वीडियो को आप जरूर देखिए पूरे वीडियो से आपको बहुत सारी ऐसी information मिलेंगी जो आपके लिए और आपकी family के लिए बहुत ज़्यादा महतपूर होने वाले हैं आपके परिवार से बीमारियों को दूर करने वाली हैं तो दोस्तो स्टार्ट करते हैं हम आज क्या session को और बात करते हैं हम स्टार्ट यहीं से वाई भी नीडि न्यूट्रिशन हमें nutrition की आवसकता क्यों है तो आप समझिए कि nutrition हमें क्यों चाहिए पहले क्या होता था पहले की टाइम में 50 साल पहले जाएं अगर हम तो वहाँ पर nutrition की आवसकता नहीं थी क्योंकि जो खाना में मिलता था मिट्टी के अंदर nutrition value थी और उससे हमें सारे पोसकता तो मिल जाते थे लेकिन अभी क्या हो रहा है pollution की वज़े से और हम इतने सारे छिड़काव कर रहे है chemical डल रहे है तो उससे क्या है nutrition खतम होता जा रहा है कम होता जा रहा है इसलिए आज हमें nutrition की आवसकता है इसलिए हमें आज supplement food की आवसकता है बात करें दूसरा कारण क्या है दूसरा कारण हम देखते है फलोर सब्जी अगर हम बोलें कि हम फलोर सब्जी से हम nutrition ले रहे है लेकिन फलोर सब्जी हम आ कहां से रही है हमारे पास आज हम बहुत सारे फलों की बात करें तो बहुत दूर-दूर से आते हैं तो बहुत दूर से आते हैं हमारे पास में और उसके बाद में उनको दूर से जो लाया जाता है तो वह खच्चे तोड़े जाते हैं केमिकल डाला जाता है उनमें और वो रास्ते में पकते हैं तो उनकी जो बीच में ट्रांस्पोर्ट जो लगता है उसके में उसकी न्यूटिशन वैल्यू कम हो जाती है और उसके बाद में साथ-साथ यह भी होता कि आज आज आप देख रहे हैं कि जहां पर फल पैदा भी नह प्राय जा रहा है तो यह न्यूटिशन कम कर देते हैं उसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ लोग उनका डायसन पूर है उनका वीक डायसन है तो अगर वो खाएंगे भी तो भी उनको न्यूटिशन जो पचने के बाद मिलना चाहिए तो खाना पचेगा नहीं तो उन न्यूटिशन वैल्यू नहीं मिलती तो उस वज़े से भी यह प्रॉलम हमें आज हमें सप्प्निमेंट फूर्ड या न्यूटिशन की आवस्ता है उसके बाद में हम बात करें तो ड्रिंक करने वाले लोगों के लिए जो लोग ड्रिंक करते हैं तील चीजों के बारे हम बा लिए भी रगता है तो जील लकीया करते हैं वाले चाई वाले वाले लोग है चाय पिंग से भी यूटिशन की कम ही होती यह मतलब आईर नापका जो बोडिकर अन्दर एब्सब होना चाहिए तो वह एब्सब करने कीермाट कम हो जाती है तो टेलाव फास्ट लाएब में क्या निखा रहे कि कुछ कुछ लोग तो एक बड़ा बाव एक सुवै का एक हलके से breakfast के ऊपर अपना पूरा दिन गुजार जाते हैं हमारे body के करोडो cells होते हैं हमारी body के अंदर उन सब को जिंदा रहने के लिए उन सब को अच्छे से work करने के लिए nutrition की आवसकता होती है क्या जाता है right amount of nutrients from healthy food in right combination जब तक ये पूरा combination हमको नहीं मिलेगा जब तक right amount of nutrients हमें अच्छे food से नहीं मिलेंगे और right combination में नहीं मिलेंगे फटेग हमें थकावट रहती है हमें कमजोरी फील होने लगती है body के अंदर हमें कभी कभी नीद नहीं आती है रात में irritation होने लगता है हमें nervousness फील होने लगती है depression की जैसी समस्यां देखने को मिलती है हमारे concentration poor हो जाता है कभी कभी हमें याद नहीं होता उसके लाबा बहुत सारे दर्द पेंड रहते हैं बहुत जल्द जल्दी लोगों में infection देखने को मिलता बहुत जल्दी जल्दी से infection होता है allergy भी बहुत जल्दी जल्दी से होती है उसके बाद हम बहुत सारी ऐसी chapter ही नहीं होता उनको मतलब कि यह पढ़ाया ही नहीं जाता कि nutrition की वैसे भी परिशानिया आती है तो हम कहें कि ना तो हम डॉक्टर को complain कर सकते हैं डॉक्टर को जाके हम बोलते हैं patient complain करता है और doctor को पता ही नहीं होता कि patient के अंदर nutrient की deficiency हो सकती है ना patient को पता होता है कि मेरे अंदर nutrient की deficiency की वैसे मुझे प्रावलम आ रही है बोलो क्या करते हैं आपको दवाएं लिखते हैं दवाएं देते हैं और आपने बोला कि मुझे नीद की प्रावलम आ रही है तो नीद sleeping pills देंगे आपको कुछ और परिशानी आ रही है तो वो के लिए दवा देंगे और उसके बज़े से क्या होता है आपके nutrients की कमी होती जाती है और उससे आपका जो एजिंग है वो आपकी बढ़ती जाती है आप जल्दी से बूड़े होने लगते हैं आपकी बड़े बड़े issues देखने को मिलते हैं आप regularly frequently आप बीमार होने लगते हैं यह बीमारी की दर आपकी बढ़ती जाती है जो data collect किये गए large population के उपर वहाँ पर देखा गया कि जहाँ पर भी अगर आपका nutrients की कमी होती है तो वहाँ पर आपकी बीमारियों की दर बढ़ जाती है बीमार होना start हो जाते हैं और यह बीमारियां बहुत बढ़ते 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 आपकी heart disease में, cancer में, diabetes में, osteoporosis, arthritis और बहुत सारे serious जो के deficiency की कमी के वज़े से आपको problem देखनों को मिलती है यह आगे होते जाते हैं जब हम यह देखते हैं हम बोलते हैं कि हमें आज यह बड़ी समस्या हो गई क्योंकि हम हमारी age बढ़ती जा रही है लेकिन दोस्तों यह हमारी age बढ़ने की वैसे problem नहीं हुई हमें यह बहुत सारे time से problem चलती हा रही थी nutrient की deficiency के वैसे और यह 10 साल, 5 साल, 7 साल में यह बढ़ बच्चों में यह सबसे ज़्यादा problem देखी जाती है कि पूरे worldwide यह वो सबसे ज़्यादा nutritional deficiency के आफ फेस कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा nutritional deficiency उनके अंदर है 10 से लेके 19 साल तक के बच्चों के अंदर और अगर बात करें World Food Program की रिपोर्ट की उनके डाटा के according देखा जाए तो जो 53% बच्चे हैं वो आज 5 साल की एज तक के अंदर 5 years of age वो आज उनकी death हो रही है अंदर nutrition की वज़े से मतलब कि nutrition की कमी की वज़े से उनकी death हो रही है जैसा कि आप देख रहे है निमोनिया की वज़े से 20% टाइरिया की वज़े से 15% मलेरिया 11% इस तरीके के अलग-लग problem की वज़े से इतने बच्चे death हो रही है बाकि 53% बच्चों की death का काराण आज अंद nutrition है तो आप समझ सकते हैं कि nutrition की कितनी बड़ी requirement है और UN की report की अगर आप बात करें तो 40% बीमारियां जो आज आ रही है वो nutritional deficiency की वज़े से आ रही है तो आप समझे के हमें कितना ज़्यादा nutrition की आवसकता है अगर हम बात करें तो हमें सारी चीजों की requirement है हमें कार्वाइडर चाहिए हमें protein चाहिए हमें fat चाहिए हमें fiber चाहिए हमें vitamins minerals चाहिए और हमें और बहुत सारे ऐसे चोटे-चोटे-चोटे macronutrients चाहिए जिनमें zinc है magnesium potassium है जो कि अगर हम मैं बात करूं zinc के बारे में तो हमें per day 11 mg zinc की requirement होती है और हमें zinc कहां से मिलता है तो zinc के दो सोर्स है अपने पास में पालक है और एक मूली है तो अगर हम 100 gram पालक खाते हैं तो उसमें मात्र 0.8 mg zinc मिलता है और अगर 100 gram redis या मूली हम खाते हैं तो हमें 0.28 mg zinc जिंक उस दर से मिलता है मतलब कि अगर हमें per day 11 mg zinc जो हमें चाहिए तो हमें लगबग 1.5 kg पालक और 4 kg मूली खाना पड़ेंगी जो कि किसी भी व्यक्ति के लिए possible नहीं है इतना खाना जिंक लेने के लिए तो आप समझे कि इनकी requirement कितनी है हमें कार्वाडियर्ट चाहिए जिससे हमें energy मिलती है protein चाहिए जो हमारे tissue की growth के लिए maintenance के लिए काम करते हैं fat हमें चाहिए energy देता है हमें energy को store करता है hormones production करता है fiber हमें चाहिए vitamins mineral चाहिए जो हमारे metabolism को बढ़िया रखते हैं हमारे cell growth को बढ़िया रखते हैं by chemical function करने में काम करते ह्या तो इस तरीके से हमें ये सारी चीजें चाहिए लेकिन क्या ये सारी चीजें हमें जो right combination है वो right combination में मिल पा रही है क्या नहीं मिल पा रही है ये बहुत difficult है आज किसी वी व्यक्ति को लेना जो हम खाना खा रहे हैं जो परड़े हमारी थाली में जो डाल या जो भीजलिस चीज़ें हम खाते हैं उनसे मिलना बहुत मुश्किल है तो हमें क्या करना पड़ेगा हमें न्यूटिशन क्यों चाहिए न्यूटिशन हमें चाहिए थाकि हम अपनी लाइफ को healthy life को energy के साथ में lead कर सकता है हमें energy बनी रहे हमारे दिन 24 गंटे हम काम कर सके हमारी life एक दम बहतरी तरीके से run कर सके हम keep going रहे हमारे को इस तरीके से back में car में petrol की आवसकता होती है उस तरीके से हमारे अंदक nutrition होगे तो हम पूरा अच्छे तरीके से भाग दो राप नोगा कार सकते हैं जोग इस गंटे काम कर सकते है हमारी हर एक cell को जिंदा रहने के लिए nutrition की आवसकता है हम 스मझिए अब हम बात करते हैं कि हमारे on and on न्यूट्रिलाइफ जो कि एक बहतरीन प्रोड़क्ट तिजाइन किया गया है बहुती बड़ा रिसर्च बेस्ट प्रोड़क्ट है साइन्टिफिकली इसको डवलब किया गया है और आज की मॉडरन एज में जो हमें एनरजी की नीड है और जो लोगों की रिक्वार्मेंट है उसके हिसाब से इसको डवलब किया गया है ताकि आपको सारे वाइटामिन्स, मिनरल, कार्वोड़ेट, प्रोटीन्स सारी कमी को ये पूरा कर सके आपकी बैलेंस डाइट को फुलिफिल कर सके क्या क्या प्रोवाइट करता है मैं आप जैसा की देख रहे हैं ये सारी डाइगराम के अंदर आपको दिखाया गया है प्रोटीन कार्वाइडरेट जो आपको परड़े रिक्वार्मेंट है जिंक, सोडियम, कलोराइड, पोटेसियम, मेगनीसियम, वाइटामिन्स ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराता है दोस्तो और बात करा है इन सारी चीज़ों को लेने के बाद में आपको क्या फील होता है आपको क्या मिलता है अगर आप रेगुलर न्यूटिलाइफ को यूज करते हैं तो इससे आपको इम्मुनुटी बढ़ती है इम्मुनुटी देता है आपको आपको एनरजी देता है आप अच्छे तरीके से पूरा दिन काम कर सकते हैं एकदम एक्टिव रह सकते हैं आपके अंदर तागत देता है आपको बैलेंस न्यूटिशन ये आपको प्रोवाइड करता है ये प्रोटीन सपोर्ट करता है आप लवा बिलड सिस्टम के अंदर ऑक्सियन की सप्लाई करता है इंक्रीज करता है उसको बढ़ाता है आपकी vitamins की जो amount है जो कि आपको recommended है वो आपको देता है macronutrients आपको देता है minerals आपको देता है जिस तरीके से magnesium, potassium, calcium मैंने आपको बताया iron, zinc ये सारी चीज़ आपको provide करता है ताकि आपके अदर blood की कमी भी नहो, calcium भी आपको मात्रा में, भरबूर मात्रा में मिले जो आपको चाहिए और इनको लेने से क्या होता है बोला जाता है कि एक मैं बात करूँ growth retardation जो बच्चों को बच्चपन में जितना nutrition चाहिए और उनको नहीं मिलता तो उनकी hydrant नहीं बढ़ती, उनका mind sharp नहीं होता उनको जो nutrients अगर अच्छे तरीके से मिलेंगे तो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में उनको nutrition मिलना चाहिए तो वो nutrition अगरोने starting में मिल जाता है और वो nutrition life के माध्यम से उनको मिलेगा तो उनकी growth बहुत अच्छी होगी उनका height अच्छी बढ़ेगी उनका mental growth बहुत अच्छा होगा उसके बाद मैं यह help करता है infertility की problem जो रहती है वहाँ पर उनको खतम करने में काम करता है मतलब कि जो बच्चा ना होने की समस्याइं भी आती है वहाँ पर भी कहीं ना कहीं nutrition की कमी होती है तो यह वो उसमें भी help करता है आपको prevention में उसके लावा आपके weakness कम जो ही रहती है खून की कमी हो जाती है अनिमिया हो जाता है तो वहाँ पर भी यह help करता है आपकी prevention में उसके लावा आपके अगर इसको आप लेते हैं तो आपकी skin अच्छी रहती है आपकी आँखों की रोशनी बढ़ती है आँखें अच्छी रहती है उसके लावा आपके sexual function में भी यह मदद करता है आपको और इन सारी चीजों के साथ-साथ लोगों को लगता है कि यह safe है या नहीं खाने में इसे कोई problem तो नहीं आएगी तो दोस्तो यह on and on newty life आपका product जो आप use करेंगे वो FSAI Food Safety and Standards Authority of India के दोरा approved है मतलब की खाने में 100% safe है 100% vegetarian है vegetarian लोगों के लिए suitable है आराम से आप इसे use कर सकते हैं आप इसे ले सकते हैं आप इसको use करिए fit बने रही है healthy बने रही है अपने परवार को fit बनाईए अपने परवार को healthy बनाईए अपने बच्चों को स्वस्थ बनाईए पोसकत्त तो सारे पोसकत्त तो दीजिए thank you दोस्तो और आपने जो इस वीडियो को सुना सारे nutrition के बारे में आपको जानकारी मिली इसको आप जाय से आदो लोगों तक इसको share करिए और हम next वीडियो में मिलेंगे दोस्तो अपने एक बहतरी वीडियो के साथ में जहां पर हम बात करेंगे अपने thyroid के result के बारे में जहां पर एक lady Ruby Shant मेडम जिनको thyroid में बहुत अच्छा result उनको देखने को मिला अपने 95, Spilna Gold, Kavachpras ऐसे कुछ अच्छे product को use करने के बाद में सुनेंगे हम उनकी जुबानी इस result को तब तक के लिए आप like करिए, subscribe करिए और इस वीडियो को जहाँ स्यादा लोगों तक forward करिए Thank you